Hello dear students, welcome to Etoosindia. और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपने जीव विज्ञान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय जिसे हम बोलते हैं कोशिका। यस, कोशिका जीवन की इकाई। हमने बहुत बचपन से जब हमने पहली बार जीव विज्ञान को पढ़ना शुरू किया तभी से हम ये पढ़ते आ रहे हैं कि कोशिका ही जीवन का मूलभूत आधार है। लेकिन हमने अभी तक ये परिभाषा पढ़ी थी। अब आप आ गए हो इंटरमीडिएट के सेक्शन में, जहां पे आप नीट जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो और यहां पे सिर्फ परिभाषा से आपका काम नहीं चलने वाला, इसलिए आपको थोड़ा सा डिटेल, थोड़ा सा टेक्निकल तरीके से इन चीजों को सीखना पड़ेगा ताकि आप प्रतियोगी परीक्षाओं में अच्छे से अच्छे नंबर अर्जित कर सके। और इसके लिए एक ही तरीका है जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि हम जो भी स्टेटमेंट बोलेंगे उसके पीछे का कारण क्या है, हम क्यों बोल रहे हैं। देखो, हमारे दिमाग में ऐसा होता है कि बायोलॉजी एक ऐसी सब्जेक्ट है कि जीव विज्ञान में तो सब रटना ही है, लेकिन ऐसा नहीं है बच्चों। जीव विज्ञान भी विज्ञान की एक शाखा है और विज्ञान हमेशा तर्कों और प्रयोगों पे काम करती है, ना कि रटने पे। तो जो भी आप सीख रहे हैं उसके पीछे कोई ना कोई तर्क होगा, उसके पीछे कोई ना कोई एक्सपेरिमेंट होगा, कोई ना कोई प्रयोग होगा जिससे हमें यह निष्कर्ष मिला होगा और उस निष्कर्ष को हम पढ़ रहे हैं। तो हम हमेशा कोशिश करेंगे जब भी ये अध्याय पढ़ रहे हैं या बायोलॉजी का कोई सा भी चैप्टर आप पढ़ रहे हो तो आप कोशिश करना कि आप जो स्टेटमेंट पढ़ रहे हो उसके पीछे का रीजन समझ में आ जाए कि क्या कारण है कि ये कथन हमारी पुस्तक में लिखा है या हमारी नोट्स में लिखा है। और जब ये आपको समझ में आ जाएगा तब आप समझना कि आप अपनी तैयारी के लिए पूरी तरीके से तैयार हो चुके हो और अब आप जाके अपनी परीक्षा को देख सकते हो, उसका सामना कर सकते हो। तो हम लोग जो भी जीव विज्ञान पढ़ेंगे, जो भी बायोलॉजी पढ़ेंगे, वो इसी बेस पे पढ़ेंगे कि रटते हुए नहीं, सब चीज सीखते हुए और इस तरीके से सीखते हुए कि आपकी जो पुस्तक है जहां से आपके नीट के परीक्षा में सवाल आते हैं, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी आपको अक्षरशः लाइन बाय लाइन नहीं बोला मैंने, लाइन बाय लाइन नहीं, अक्षर बाय अक्षर तैयार हो जाए और क्रिस्टल क्लियर समझ में आए। ठीक है बच्चों, तो जैसे मैं आज स्टार्ट करने वाला हूं कोशिका, आपको बहुत पहले से पता है कोशिका का मतलब क्या होता है कि जहां पे जीवन पाया जाएगा, है ना। कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है, ये हम बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन इसे जीवन की मूलभूत इकाई क्यों बोलते हैं, क्या रीजन है कि कोशिका ही जीवन की मूलभूत इकाई है, वो हम आज सीखेंगे। और पढ़ने और सीखने में बहुत फर्क है। चलिए मैं आपको सिखाता हूं कि क्या यह कारण है जिसकी वजह से कोशिका को बोला जाता है जीवन की इकाई। शुरू करें बच्चों, आइए चलते हैं आगे और शुरू करते हैं एक एक चीज को। जैसे ही मैंने बोला जीवन, जैसे ही बच्चे मैंने आपसे बोला जीवन, जीवन से आपने क्या समझा? अगर मैं आपको बोलता हूं कि आप अपने चारों तरफ एक बार नजर दौड़ाइए, आप अपने चारों तरफ एक बार नजर दौड़ाइए और देखिए कि जीवन के आधार पे अगर हम किस जो आपके चारों तरफ की चीजें हैं उन्हें वर्गीकृत करने की कोशिश करते हैं, उन्हें कैटेगराइज करने की कोशिश करते हैं, तो कितने कैटेगरी या कितने वर्गों में बांट सकते हैं आप। और आप चौंक जाएंगे कि अगर आपने जीवन के आधार पे चीजों को बांटना शुरू किया तो आपके संपूर्ण जो आपके चारों तरफ चीजें हैं उन संपूर्ण चीजों को आप दो ही वर्ग में बांट सकते हैं। एक तो वो जहां पे जीवन उपस्थित है और उन चीजों को आप बोलते हैं सजीव, और दूसरे वो जहां पे जीवन अनुपस्थित है उन्हें बोलते हैं निर्जीव। लेकिन मैंने पूछा है कि जीवन क्या है, व्हाट इज लाइफ, है ना। और ये 11th क्लास के फर्स्ट चैप्टर का टॉपिक है एक्चुअली कि जीवन क्या है। तो जब हम जीवन को परिभाषित करने की कोशिश करते हैं, जब हम लाइफ की डेफिनेशन खोजने की कोशिश करते हैं, तो हमें समझ में आता है कि जिसका जैसा माइंडसेट है, जो जैसे देख रहा है, जिसके लाइफ में जैसी चीजें चल रही हैं, जीवन को वो अपने हिसाब से परिभाषित कर देता है। लेकिन जब हम जीवन की परिभाषा देखने जाते हैं या जीवन को, जीवन के आधार पर चीजों को वर्गीकृत करते हैं, तो हमें समझ में आता है कि चीजें दो प्रकार की होती है, एक सजीव एक निर्जीव। लेकिन मेरा सवाल यह है कि ठीक है, आपने जीवन देखा और जीवन के आधार पे आपने ये देखा कि आप चीजों को जीवन के आधार पे दो प्रकार में बांट सकते हैं। एक तो वो जहां पे जीवन उपस्थित है, जहां पे जीवन प्रेजेंट है, और दूसरा वो जहां पे जीवन नहीं पाया जाता, एब्सेंट है। आप दो चीजें देख सकते हैं। जहां पे जीवन प्रेजेंट है इन्हें आप बोलने लगते हो सजीव, जो जीवन के साथ है उन्हें आप बोलते हो सजीव, या इन्हें ही हम बोल देते हैं लिविंग्स। यस और नो। जहां पे जीवन नहीं है उन्हें आप बोल देते हो निर्जीव। और आप अपने चारों तरफ देख के ये बड़े आसानी से बता सकते हो कि कौन सी चीजें सजीव हैं और कौन सी चीजें निर्जीव। हाँ या ना बच्चों? आप बहुत इजीली बता सकते हो कि सर ये चीज सजीव है, ये चीज निर्जीव है। ठीक है, आप जानते हो ये बात बहुत अच्छी बात है। लेकिन अब मेरा सवाल ये है कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आपने ये जो वर्गीकरण किया है जीवन के आधार पे, ये किया कैसे? आपके पास क्या पैरामीटर्स थे, आपके क्या क्राइटेरियाज थे, आपने किन मापदंडों के आधार पे ये बताया है कि ये जीवित है, ये सजीव है और ये निर्जीव है? तो आप बहुत सारे लक्षणों को बताते हैं, ना कि परिभाषा को। आप ध्यान रखना, हम जब भी ये चैप्टर आगे पढ़ेंगे वहां सीखेंगे कि जीवन को परिभाषित करना एक अत्यंत ही कठिन काम है। और ये हम कैसे करें जब हमारे जो पूर्वज थे, जो हमारे बहुत पहले से जो विज्ञान को पढ़ते आ रहे हैं, वो लोग ही नहीं कर पाए। हाँ बच्चों, ये बिल्कुल सत्य है कि जीवन को परिभाषित करना एक अत्यंत ही कठिन कार्य है। और इसी वजह से जो हमारे वैज्ञानिक थे, जो लाइफ साइंसेस, जो जीव विज्ञान की, आप जीव विज्ञान का अध्ययन कर रहे थे, उन्होंने जीवन को परिभाषित करने के बजाय यह उचित समझा कि हम क्यों ना कुछ लक्षणों को बता दिए, हम क्यों ना कुछ कैरेक्टर्स असाइन कर दे कि ये कैरेक्टर्स जहां पे पाए जाएंगे वो जीवित कहलाएंगे, वो सजीव कहलाएंगे, और जहां पे ये कैरेक्टर्स नहीं होंगे उन्हें आप निर्जीव बोलेंगे। यस बच्चे, ऐसा ही हुआ। जब लाइफ को देखा गया, जब लाइफ की स्टडी की गई, तो हमने पाया कि जीवन को परिभाषित करना, because life is so vast, बहुत व्यापक है जीवन, और इसको एक भाषा में समेट के रख पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। इसलिए हमारे वैज्ञानिकों ने परिभाषित करने के बजाय कुछ भाषा में, कुछ लक्षणों में इसको बांट दिया कि जहां पे ये लक्षण दिखेंगे उन्हें आप जीवित बोल देना। और मेरा सवाल आपसे यह है कि कौन सा लक्षण सबसे इंपॉर्टेंट है? आप जब अपने एनसीईआरटी का अध्ययन करते हो आपको कुछ लक्षण मिलेंगे, मैं मेंशन भी कर देता हूं। आप वहां पे देखोगे वृद्धि, प्रजनन, कोशिका की उपस्थिति, आप पढ़ेंगे यहां पे उपापचयी अभिक्रियाएं, और आप पढ़ेंगे यहां पे ये कुछ लक्षण, ये इसके अलावा बहुत सारे लिखे हैं, एक और लिखा हुआ है, है ना, जिसे हम बोलते हैं रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई, किसी बाहर की चीज के लिए रिस्पॉन्स देना, जिसे आप बोल सकते हैं बाह्य उद्दीपनों के प्रति सजगता, है ना, जिन्हें आप बोल सकते हो ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, वृद्धि, प्रजनन, कोशिका की उपस्थिति, उपापचयी अभिक्रियाएं, अनुकंपन एवं बाह्य उद्दीपनों के प्रति सजगता, कि बाहर जो भी आपके चारों तरफ जो परिवर्तन हो रहे हैं आपके वातावरण में, आपकी जो बॉडी है, आपकी जो शरीर है, उन वातावरणीय परिवर्तनों के लिए भी रिस्पांस देती है, वो वहां से उनके लिए सजगता दिखाती है। ये ऐसे कुछ कैरेक्टर्स आपने देखे जो आप पढ़ेंगे, आप डील करेंगे जब आप पढ़ते हैं चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है जीव जगत। और यहां पे इन कुछ लक्षणों के आधार पे, इन कुछ लक्षणों के आधार पे सजीव और निर्जीव को निर्धारित किया जाता है। लेकिन मैं आप लोगों से एक बात बताना चाहता हूं कि अगर मैं आपसे यह पूछता हूं कि ठीक है हम कर लेंगे, लेकिन एक वो लक्षण बताओ, इन पांचों में से एक वो लक्षण बताओ जिसका कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। मतलब अगर आपसे कोई पूछे कि कौन सी चीज सजीव है, कौन सी चीज निर्जीव है, तो आप क्या बोलने वाले हो? मैं यहां लिख रहा हूं, सबसे महत्वपूर्ण जीवन का लक्षण क्या है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि सबसे महत्वपूर्ण जीवन का लक्षण क्या है, तो मेरे पूछने का मतलब यह है कि जीवन का वो कौन सा लक्षण है जैसे हम वृद्धि की बात करेंगे, आप देखोगे कि वृद्धि सजीव और निर्जीव दोनों में होती है। प्रजनन की बात करेंगे, हम बोलेंगे कि जो प्रजनन की प्रक्रिया है वो सजीवों में होती है, तो हम देखेंगे कुछ सजीव ऐसे हैं जहां पे नहीं होती। मतलब हम ये जो लक्षण परिलक्षण दिख रहे हैं इनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो वो जो एकदम कंफर्म है कि पाए ही जाएंगे, एक वो जो पाए जा सकते हैं नहीं पाए जा सकते। मैं वो पूछना चाह रहा हूं कि इसमें ऐसे कौन से लक्षण हैं जहां पे हम जीवन की बात कर रहे हैं जिनका कोई अपवाद नहीं है। अगर मैं ये बोलूं कि मैं ये लक्षण देखना चाहता हूं और अगर आपको ऐसा लक्षण दिखा तो आप उसे सजीव बोलिएगा, ये नहीं दिखा तो निर्जीव बोलिएगा। तो जैसे ही मैंने इन लक्षणों को अच्छे से देखा तो मुझे समझ में आता है कि जो जीवन का सबसे मूलभूत लक्षण है जिसका कोई भी अपवाद नहीं है, वो लक्षण है उपापचयी अभिक्रिया। और ये सुनते ही आपके दिमाग में घंटियां बजनी शुरू हो जाती हैं कि सर ये कौन सी बात है। अगर आप उपापचयी अभिक्रिया मतलब मेटाबॉलिक रिएक्शंस की बात कर रहे हैं, यानी आप ये बोल रहे हैं कि हमारे बॉडी के अंदर जो लाइफ है वो लाइफ अभिक्रियाओं की वजह से है, रासायनिक अभिक्रिया की वजह से। दिखाता हूं बच्चों, मेटाबॉलिक रिएक्शन पहले होता क्या है ये तो सीख लें, ये तो सीख लें कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस होते क्या हैं, तब हम आगे पढ़ें। यस और नो, जरा देखते हैं कि क्या होती हैं उपापचयी अभिक्रियाएं या मेटाबॉलिक रिएक्शंस। जैसे ही मैंने लिखा उपापचयी अभिक्रियाएं, देखना ये उपापचयी अपने अंदर ही दो शब्दों को एक साथ लेके बैठा है। ये उपापचयी अपने अंदर दो शब्दों को एक साथ लेके बैठा है, उपचयी प्लस अपचयी। उपचयी और अपचयी दो अभिक्रियाओं को एक साथ लेके बैठा है। यानी हमारे शरीर में आपने क्या बोला कि जब भी आप जीवन के लक्षण को देखेंगे तो जीवन के लक्षण का जिसमें कोई भी अपवाद नहीं है वो लक्षण है उपापचयी अभिक्रियाएं। यस और नो? और जब आपने उपापचयी अभिक्रिया की बात की तो आप बोल रहे हैं कि ये तो अभिक्रिया है सर, ये तो रिएक्शंस हैं। क्या होती हैं उपापचयी अभिक्रियाएं? जरा पहले परिभाषा देखते हैं और फिर आपको और कौतूहल बढ़ेगा और आपके दिमाग में चीज आएगी कि ये कैसे हो सकता है। जरा देखो उपापचयी अभिक्रियाएं होती क्या हैं, उपापचयी अभिक्रियाएं होती क्या हैं। जीवों के शरीर में, जीवों के शरीर में होने वाले संपूर्ण रासायनिक अभिक्रियाओं को, संपूर्ण रासायनिक अभिक्रियाओं को उपापचयी अभिक्रिया बोलते, उपापचयी अभिक्रिया कहते। मतलब अगर मैं आपसे उपापचयी अभिक्रिया की परिभाषा पूछूं तो आप क्या बोलने वाले हो कि सजीवों के अंदर होने वाली संपूर्ण रासायनिक अभिक्रिया को सम्मिलित रूप से एक साथ क्या बोलते हैं? उपापचयी अभिक्रिया बोलते हैं। और जब आप जीवों को देखते हो और जीवों के अंदर होने वाली अभिक्रियाओं की आप स्टडी करते हो, जब इनका अध्ययन करते हो तो आपको समझ में आता है कि जीवों के अंदर ये जो अभिक्रियाएं हैं ये दो प्रकार की हैं। जीवों के अंदर ये अभिक्रियाएं कितने प्रकार की बच्चों? दो प्रकार की। एक तो एक को बोलते हैं, ये नाम लिखा हुआ है उपापचयी अभिक्रिया। क्या बोलते हैं बच्चे एक को? उपापचयी अभिक्रिया। और दूसरे को बोलते हैं अपचयी अभिक्रिया। यानी ये जो रासायनिक अभिक्रिया है, ये रासायनिक अभिक्रिया दो प्रकार का है। कितने प्रकार की है रासायनिक अभिक्रियाएं? दो प्रकार की। एक उपापचयी अभिक्रिया पहला नंबर, दूसरा अपचयी अभिक्रिया। अगर मैं इन अभिक्रियाओं के बारे में सीखता हूं तो मुझे समझ में आता है कि शरीर के अंदर बहुत से बार ऐसा होता है कि जो जटिल जैव अणु हैं, कॉम्प्लेक्स बायोमोलिक्यूल हैं, वो कहीं पे टूट रहे होते हैं और उनके टूटने से सरल जैव अणु बनते हैं, यानी जो आपके सिंपल बायोमोलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है। और शरीर में ही बहुत सी जगहों पे जरूरत पड़ती है जहां पे, वहां पे बहुत से सरल अणु एक साथ मिलके जटिल जैव अणु का निर्माण करते रहते हैं। यानी जो आप रासायनिक अभिक्रिया की बात कर रहे हो, यहाँ पे दो तरीके की अभिक्रिया चल रही हैं। एक जगह वो अभिक्रियाएं चल रही हैं जहां पे कुछ टूट रहा है, विध्वंसकारी, और एक जगह पे ऐसी अभिक्रिया चल रही है जहां पे कुछ बन रहा है, निर्माणकारी। अगर आप देख रहे हैं तो उपापचयी अभिक्रियाएं ये होती हैं निर्माणकारी अभिक्रिया। ये कैसी अभिक्रिया है बेटा? ये निर्माणकारी अभिक्रिया है। और जो अपचयी अभिक्रिया है ये विनाशकारी अभिक्रिया होती है, जहां पे कोई चीज क्या होती है, टूट रही होती है। समझ में आया? तो दो अभिक्रियाएं चल रही हैं, एक होती है विनाशकारी, एक होती है निर्माणकारी। और ये अभिक्रिया किसके बीच में चल रही है ये भी आपको बता दिया मैंने, सरल जैव अणु और जटिल जैव अणु, सिंपल बायोमोलिक्यूल्स और कॉम्प्लेक्स बायोमोलिक्यूल्स के बीच में। जैसे अपच-, उपापचयी अभिक्रिया में ये उपापचय लिख दिया मैंने पूरा ही, उपचय लिखना था यहाँ पे, उपचयी अभिक्रिया, उपापचय नहीं होना चाहिए, उपचयी होना चाहिए। मैं इसको करेक्ट कर रहा हूं। यहाँ पे पहले नंबर पे उपचयी होना चाहिए, सॉरी माय मिस्टेक, मैंने उपापचयी लिख दिया। ठीक है, देखते हैं निर्माणकारी की बात कर रहा हूं। निर्माणकारी में क्या हुआ, जहां पे बहुत से जो सरल जैव अणु हैं, जो सिंपल बायोमोलिक्यूल्स हैं, इनके एग्रीगेशन से, इनके इकट्ठा होने से कुछ एक जटिल जैव अणु का निर्माण होता है। क्या होता है बच्चे? एक जटिल जैव अणु, जटिल जैव अणु का निर्माण होता है।
ऐसी अभिक्रिया को आप बोलते हैं जटिल जैव अणु जहां बने सरल से, इन्हें बोलते हैं निर्माणकारी अभिक्रिया। ये वाली अभिक्रिया कहलाती है निर्माणकारी अभिक्रिया। लेकिन जटिल वाले टूट जाएं, जटिल वाले क्या हो, वो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएं और इनके वजह से बनते हैं सरल जैव अणु वापस से। तो हमारे शरीर में या किसी भी सजीव के शरीर में जिसे आप जीवित बोलते हैं, वहां पे एक ही चीज पाई जाती है, वहां पे पाए जाते हैं जैव अणु, और उन जैव अणु का निरंतर रूपांतरण चलता रहता है। जो जैव अणु सरल जैव अणु से जटिल जैव अणु और जरल से जटिल से सॉरी जटिल से फिर से सरल में परिवर्तित होते रहते हैं, ये चक्र चलता रहता है और इस उपक्रम को बोलते हैं आप उपापचयी अभिक्रिया। और जहां पे ये अभिक्रिया होती है, जहां पे ये केमिकल कन्वर्जन, जहां पे ये रासायनिक अभिक्रिया होते हैं, ये रासायनिक ये रूपांतरण होते हैं, उन्हें बोलते हैं आप उपापचयी अभिक्रिया। लेकिन बच्चों मेरी बात सुनना, आप ये सोच के चौंक जाओगे, बोलोगे सर कैसी बात कर रहे हो, आपने बोला कि जब भी आपको सजीव निर्जीव देखना हो आप उपापचयी अभिक्रिया देख लेना, आप केमिकल रिएक्शन देख लेना। मैंने बोला हां बच्चा, कभी नहीं, जब भी देखना हो हमेशा ये एक चीज देखना, क्योंकि इसका कोई अपवाद नहीं है। अगर उपापचयी अभिक्रियाएं कहीं चल रही हैं तो वो जीवित होगा, वो सजीव होगा। अगर कहीं पे उपापचयी अभिक्रिया नहीं चल रही तो वो निर्जीव होगा। इसमें कोई इफ बट किंतु परंतु लेकिन है ही नहीं। लेकिन आपके दिमाग में यह सवाल आएगा, सर क्या बात करी आपने, आपने बोला कि हमारे अंदर जो जीवन दिख रहा है, जो लाइफ दिख रहा है, वो लाइफ केमिकल रिएक्शन है, वो रासायनिक अभिक्रिया है। तो मैं बोलूंगा हां, मेरा जवाब होगा हां। और अब इस हां को समझने के लिए कि क्यों बोला हां, आपको जाना पड़ेगा थोड़ा डिटेल में। और यही अगर आपने सीख लिया तो मैं बोल रहा हूं क्लास इलेवेंथ की ऑलमोस्ट जो 22 चैप्टर्स हैं, वो क्लास इलेवेंथ के 22 अध्याय में से 16 से 17 अध्याय का एक्सप्लेनेशन, उसकी व्याख्या इसी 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 सेम जो आपको कॉन्सेप्ट सिखाया है, जो चीज सिखाई है, इसी पे हो जाता है। कितने चैप्टर्स की? 22 में से 15 से 16 चैप्टर। इसीलिए जानबूझ के पहली क्लास में ये सिखा रहा हूं। और सुन लीजिए, मेरे मुंह से आज सुना है आपने उपापचयी अभिक्रिया। जब तक इलेवेंथ की बायोलॉजी पढ़ेंगे हम उपापचयी अभिक्रिया की बात करते रहेंगे, इसलिए इसे थोड़ा अच्छे से समझ लो, क्योंकि यही आपके क्लास इलेवेंथ की संपूर्ण जीव विज्ञान का आधार है और वही सिखा रहा हूं मैं।
और आप सोचोगे कि सर आपने बोला कि रासायनिक अभिक्रिया से जीवन उपस्थित हुआ, चलो सर हम ट्राई कर रहे हैं, मैं भी आपके साथ ट्राई कर रहा हूं। समझिए मेरी बात, मैंने उदाहरण के लिए एक हाथ में ले लिया एक किलो चीनी और एक हाथ में ले लिया एक किलो नमक, और मैंने सामने टेबल रखा और टेबल पे चीनी भी ले आया, नमक भी ले आया। चीनी glucose C six H twelve O six एक रासायनिक है, रासायनिक पदार्थ है। मैं नमक ले आया NaCl सोडियम क्लोराइड एक रासायनिक पदार्थ है। मैंने बोला दोनों मिल जाओ, मुझे रासायनिक अभिक्रिया करवानी है और लाइफ प्रोड्यूस करनी है। क्या ऐसा होता है या क्या ऐसा होगा? घर पे करके देखो, चीनी ले आओ, नमक ले आओ दो कटोरी में और दोनों को मिला दो, बोलो कि यहां से जीवन पैदा हो जाए। क्या ऐसा होता है? कभी भी नहीं होता, ना कभी होगा। क्यों? क्योंकि आपने जब टेबल पे चीनी और नमक को एक साथ मिश्रित करने की कोशिश की, उनका मिश्रण बनाने की कोशिश की, तो मिश्रण कभी बनता ही नहीं है। क्यों? अब ये सीखते हैं, क्योंकि आपको जब भी मिश्रण बनाना है आपको एक माध्यम की आवश्यकता होती है। दोबारा बोल रहा हूं, आपको जब भी कोई भी रासायनिक अभिक्रिया करवानी है तो आपको एक माध्यम की आवश्यकता होती है। शायद कुछ बच्चों को अभी भी समझ में नहीं आए या क्लिक ना करे, तो उन बच्चों के लिए मैं जो पहले उदाहरण लिया था उसी उदाहरण को अपडेट कर रहा हूं। मैं एक किलो चीनी लाया था, मैं एक किलो नमक लाया था और टेबल के ऊपर रख के दोनों को मिलाने की कोशिश की थी। यस और नो? अब इसमें एक चीज बढ़ गई है, मैं एक बाल्टी में पानी भर के लेके आ रहा हूं और अब उस एक बाल्टी के अंदर चीनी डाला, अब उस एक बाल्टी के अंदर नमक डाला और अब उन दोनों को मिलाने की कोशिश कर रहा हूं। अब ये मिश्रण बन जाएगा या नहीं बन जाएगा? तो मुझे पता है अब आप बोलोगे हां सर पानी आते ही घुल जाएगा। यस और नो? ऐसे ही जब भी आप सजीव की बात करते हो, जब भी आप रासायनिक अभिक्रियाओं की बात करते हो, तो सजीवों के अंदर ये रासायनिक अभिक्रिया एक माध्यम के अंदर हो रही होती है, जिस माध्यम को हम बोलते हैं जीव द्रव्य या कोशिका द्रव्य। आया समझ में? यानी आपको जब भी, मेन चीज यही सिखाना था कि आपको जब भी कार्यक्रम चलाना हो उपापचयी अभिक्रियाओं का, आपको हमेशा एक माध्यम की आवश्यकता होगी और वो माध्यम की वो माध्यम होगा जीव द्रव्य या कोशिका द्रव्य। समझ में आया? चलिए, पहला पहला जो कॉन्सेप्ट सीखा है, जो अभी तक मैंने आपको सिखाया है, वो क्या सिखाया है जरा उसकी बात कर रहे हैं। मैंने आपको सिखाया है कि जब भी आप बात करेंगे, जब भी आप बात करेंगे उपापचयी अभिक्रियाओं की, उपापचयी अभिक्रिया सदैव एक, एक माध्यम में होता है। ये पहला पहला कॉन्सेप्ट सिखाया है मेरी तरफ से, ये पहला कॉन्सेप्ट है आपके लिए। मैं 5 स्टार दे रहा हूं बिकॉज मैं आपकी आधी बायोलॉजी सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पे एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा और आपको समझ में आएगा कि अच्छा बायोलॉजी में भी कॉन्सेप्ट होता है क्या। इसीलिए सबसे पहले ये सिखा रहा हूं कि उपापचयी अभिक्रिया जब भी कराओगे हमेशा एक माध्यम चाहिए। जैसे अभी मैंने एग्जाम्पल लिया था, उदाहरण लिया था चीनी और नमक को घोलने के लिए क्या माध्यम लिया था, जल। वैसे यहां पे भी उपापचयी अभिक्रिया जो रासायनिक अभिक्रिया है उन रासायनिक अभिक्रियाओं को कराने के लिए एक माध्यम चाहिए और वो माध्यम होगा जल, जिसे आप यहां पे जल ना बोल के क्या बोल रहे होंगे, आप यहां पे बोल रहे होंगे कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य। समझ में आया? जिसे आप क्या बोल रहे होंगे बच्चों, कोशिका द्रव्य। एक माध्यम की आवश्यकता होगी और वो माध्यम होता है, वो माध्यम क्या होता है बेटा, कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य। और जैसे ही ये वर्ड सुना आपने, कोशिका द्रव्य और जीव द्रव्य, आपके दिमाग में थोड़ी सी कौतूहल और बढ़ गई, क्योंकि अब अगला सवाल पूछने वाला हूं। जरा बताओ बच्चों, आप लोगों ने आज तक जितना भी जीव विज्ञान पढ़ा है उसके आधार पे बताना जरा कि ये कोशिका द्रव्य पाया कहां जाता है, ये कोशिका द्रव्य पाया कहां जाता है। और अब आपका जवाब होगा सर ये कोशिका द्रव्य तो हमेशा कोशिका के अंदर पाया जाएगा, क्योंकि नाम ही है कोशिका द्रव्य। यस और नो? ये कोशिका द्रव्य, सॉरी कोशिका द्रव्य क्यों लिख रहा हूं, कोशिका द्रव्य हमेशा कहां पाया जाएगा, कोशिका के अंदर पाया जाएगा, क्योंकि नाम ही इसका क्या है, कोशिका द्रव्य। जरा बताओ मैंने क्या बोला, शुरू करते हैं और देखो कॉन्सेप्चुअल तरीके से क्या समझ में आया आपको। शुरू करते हैं। मैंने आपको सिखाया कि कोशिका जीवन का मूलभूत आधार है, यस और नो? मैं आपको सिखाया ये बात कि कोशिका जीवन का मूलभूत आधार है, और जहां पे जीवन की बात होगी वहां पे हमें समझ में आया कि वहां पे हमेशा उपापचयी अभिक्रियाएं चल रही होंगी, वहां पे मेटाबॉलिक रिएक्शंस चल रही होंगी। यस और नो बच्चे? और जब आप मेटाबॉलिक रिएक्शन की बात करोगे तो आपको पता है कि वो हमेशा एक माध्यम में होगा, और वो माध्यम होगा कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य। जहां पे कोशिका द्रव्य और जीव द्रव्य होगा वो जगह होगी कोशिका, यानी जहां पे जीवन होगा। अब रिलेट करना, जहां पे जीवन होगा वहां पे उपापचयी अभिक्रियाएं होगी। यस और नो? जवाब आएगा यस, जिनको समझ में आ गया कि जहां पे जीवन है वहां पे निसंदेह कोई अपवाद नहीं है, वहां पे उपापचयी अभिक्रियाएं हैं। और जहां पे उपापचयी अभिक्रियाएं हैं वहां पे निसंदेह कोई अपवाद नहीं है, माध्यम उपस्थित होगा। और माध्यम क्या है वो लिखा है, कोशिका द्रव्य और जीव द्रव्य। यस और नो? और कोशिका द्रव्य और जीव द्रव्य कहां पाए जाएंगे? कोशिका के अंदर, यह भी लिखा है। यानी हाँ यार, समझ में आया, समझ में आया कि जीवन तो यहीं, जहां जीवन को खोजा जा सकता है वो जगह कौन सी है? वो है कोशिका। इसीलिए हमने बोला कि कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। समझ में आया बच्चे? कोशिका क्या है? जीवन की मूलभूत इकाई, क्योंकि जीवन के लिए चाहिए उपापचयी अभिक्रिया, उपापचयी अभिक्रिया के लिए चाहिए माध्यम, माध्यम क्या है? कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य, और ये पाया जाएगा हमेशा कोशिका के अंदर, यानी जहां पे कोशिका होगी जीवन वहीं पे होगा। इसलिए हमने बोला कि कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। पहले बताओ, ये परिभाषा अब तक लिखते थे, अब समझ में आ गई सबको? अब डन है, समझ में आया कि क्यों बोलते हैं? और जब ये समझ ले तो अब आओ, अब हम इसकी परिभाषा भी लिखते हैं, हम इसकी परिभाषा भी लिखते हैं। और जरा देखो मेरे हिसाब से कोशिका की परिभाषा क्या है। आप लोग क्या लिखते हो वो अभी छोड़ दो, मैं क्या लिखता हूं जरा वो देखो कि मेरे हिसाब से कोशिका की परिभाषा क्या है। जरा सा इसको देखो कि मेरे हिसाब से परिभाषा क्या है। जीवन का कोशिका, इसको कोशिका जीवन की मूलभूत मूलभूत संरचनात्मक एवं एवं कार्यात्मक इकाई है। क्या बोला मैंने? क्या बोला कि कोशिका जीवन की कैसी कैसी कैसी, दोबारा से रिपीट करेंगे और समझेंगे क्यों बोला ये। मैंने बोला संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई है, और जब इसको समझना है तो हमें थोड़ा सा और मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा और मेहनत करना पड़ेगा। संरचनात्मक तो समझ में आ जाता है कि सर बहुत से ऐसे जीव हैं जहां पे एक कोशिका के अंदर ही जीवन के सारे उपक्रम चल रहे हैं, और बहुत से ऐसे जीव हैं जैसे हम देखते हैं बहुकोशिकीय जीवों में जहां पे कोशिकाओं का नंबर लाखों करोड़ों में हो सकता है। जैसे हाथी का शरीर देख लो, जैसे जिराफ का शरीर देख लो, जैसे बरगद का पेड़ देख लो, जैसे पीपल का पेड़ देख लो, सब लिविंग है। और जब आप इन्हें लिविंग बोल रहे हो और आपने बात की है कि लाइफ का एक ही कैरेक्टर है उपापचयी अभिक्रिया, तो आप पाते हो कि ये उपापचयी अभिक्रिया तो सिर्फ एकमात्र कोशिका अमीबा के अंदर भी चल रही है, ये पैरामीशियम के अंदर भी चल रही है, ये युगलिना के अंदर भी चल रही है। और आपके दिमाग का कौतूहल बढ़ता ही चला जाता है कि यार क्या है ये लाइफ, ये तो एक कोशिकीय के अंदर भी है, ये एक बहुकोशिकीय के अंदर भी है, जहां पे मिलियन मतलब करोड़ों अरबों में जो कोशिकाओं की संख्या वहां पे भी जीवन है, और जहां पे सिर्फ एकमात्र कोशिका है वहां पे भी जीवन है। यस और नो? और इसी को समझाने के लिए मैंने लिखा है। देखो अब आपको एक समझ में आ गई एक बात कि जीवन के लिए क्या जरूरी है, उपापचयी अभिक्रिया। अब मैं आपको दूसरा कॉन्सेप्ट सिखाने जा रहा हूं, जरा दूसरा कॉन्सेप्ट सीखना और फिर आपको अपने आप आगे की चीजें समझ में आएंगी। जो कॉन्सेप्ट नंबर दो है, और ये पूरी बायोलॉजी में चलेगा बेटा आपके, या इलेवेंथ हो या ट्वेल्थ हो, कुछ भी हो, ये चलता रहेगा आपके साथ, इसलिए थोड़ा सा सीखना इस बात को, है ना। देखो बोल्ड भी लिख दिया मैंने काफी। कोई भी कोई भी उपापचयी अभिक्रिया, कौन सी अभिक्रिया? उपापचयी अभिक्रिया। अच्छा, ये तो वो अभिक्रिया ना जो जीवन को निर्धारित करती है कि वो सजीव है या नहीं। हाँ, कोई भी उपापचयी अभिक्रिया बिना एंजाइम, बिना एंजाइम, कोई भी उपापचयी अभिक्रिया बिना एंजाइम के कभी भी नहीं हो सकती है। नहीं नहीं, रुकेंगे आप लोग, अभी अभी आप लोग रुकेंगे जरा, मैं इसको थोड़ा और सजा दूं संवार दूं, क्योंकि मैंने क्या बोला है, ये कॉन्सेप्ट है और ये पूरी बायोलॉजी में चलेगा, इसे आप नहीं छोड़ सकते, इसे आप मिस नहीं कर सकते, ये पूरी बायोलॉजी में चलेगा। जैसे जैसे आपको पहला एक और कॉन्सेप्ट सिखाया था, उसको भी थोड़ा बोल्ड कर दूं, उसको भी थोड़ा बोल्ड कर दूं, ये लो, ये वाला उपापचयी अभिक्रियाएं सदैव एक माध्यम के अंदर होती है। ये दो चीजें आज के क्लास की, हमारी जो ये जो क्लास हो रही है इसकी हाइलाइट्स है कि कोई भी उपापचयी विक्रिया बिना माध्यम के नहीं हो सकती। समझ में आ गया? कोई भी उपापचयी अभिक्रिया बिना माध्यम के नहीं हो सकती, पहली चीज। और दूसरी चीज कि कोई भी ऐसी अभिक्रिया नहीं है जो बिना एंजाइम के हो सकती है। इसका मतलब समझे आप लोग, जो आप ये बोल रहे हैं कि सजीव बनाने के लिए उपापचयी अभिक्रिया जरूरी है, यानी यहीं से समझ में हमें ये भी चीज आ जाती है कि अच्छा तो उपापचयी अभिक्रिया कराने के लिए जब एंजाइम जरूरी है तो हमें हमेशा कुछ ना कुछ एक ऐसी चीज चाहिए जहां से एंजाइम बने, यानी जहां पे कोशिका होगी वहीं पे माध्यम होगा, जहां पे कोशिका है वहीं पे माध्यम है, तो जहां कोशिका होगी वहां पे वो भी चीज पाई जानी चाहिए जो एंजाइम बनाए। अतर अगर ऐसा नहीं हुआ तो बिना एंजाइम के तो मेटाबॉलिक रिएक्शन हो ही नहीं सकती। यस और नो? यहीं से सीखना है बच्चे। यानी जहां पे कोशिका होगी, जहां पे लिविंग की बात होगी, वहां पे आपको एक चीज और चाहिए, और वो क्या चाहिए? जो एंजाइम बनाता है वो आप दिखाता हूं। आप लोगों ने कभी पहले प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है तो आपको ये बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा जिसके बारे में मैं लिखने जा रहा हूं, जिसके बारे में मैं लिखने जा रहा हूं। मैं लिखने जा रहा हूं आनुवंशिक पदार्थ के बारे में। नाम सुना है आप लोग? सभी कोशिकाओं के अंदर उनके आनुवंशिक पदार्थ पाए जाते हैं। यस और नो? क्या पाए जाते हैं बच्चे? आनुवंशिक पदार्थ। वैसे तो मुख्यतया बहुत सारी कोशिकाओं में जब हम इन आनुवंशिक पदार्थ को देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि ये आनुवंशिक पदार्थ होते हैं डीएनए। क्या होते हैं? डीएनए, मैक्सिमम कोशिकाओं के अंदर, लेकिन कुछ के अंदर ये आरएनए भी होते हैं।
यस और नो बच्चे? कुछ के अंदर आरएनए भी होते हैं। हम यहाँ भी बहुत ध्यान से देखेंगे, जो आनुवंशिक पदार्थ है वो या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा, ये दो चीज ही होती है। यस और नो। और अगर कहीं पे आनुवंशिक पदार्थ डीएनए है, मैं एक चीज बनाने जा रहा हूं जो आप लोगों ने पढ़ रखा है पहले, जो आप सब लोग जानते हो, इसलिए थोड़ा ध्यान से देखना और मेरी बात से सहमति दिखाना कि अगर कहीं पे आनुवंशिक पदार्थ डीएनए है तो डीएनए आरएनए बनाता है। डीएनए क्या बनाता है? आरएनए बनाता है। आरएनए प्रोटीन को संश्लेषित करता है। आरएनए से प्रोटीन का संश्लेषण होता है। हमने पढ़ रखा है इसको ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन, पढ़ रखा है ना, पढ़ रखा है ना बेटा, अनुप्रति और, और इसको क्या बोलते हैं ट्रांसलेशन को, इसको बोलते हैं आप ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन। और प्रोटीन से बनता है हमेशा एंजाइम। जो एंजाइम है वो एंजाइम कहां से बनता है? प्रोटीन से बनता है, प्रोटीन के रूपांतरण से। पढ़ा है ये, डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन और प्रोटीन से एंजाइम। यानी अगर आपके किसी भी कोशिका के अंदर मेटाबॉलिक रिएक्शन चलानी है तो हमें एक चीज और क्या चाहिए? हमें एक चीज और चाहिए जो है आनुवंशिक पदार्थ। क्या चाहिए बच्चे? आनुवंशिक पदार्थ। यानी अगर हमें कहीं पे जीवन की उपस्थिति देखनी है तो जीवन की उपस्थिति सबसे पहले कहां दिखेगी? सर ऐसी जगह पे दिखेगी जहां पे उपापचयी अभिक्रिया हो रही होगी। यस और नो यार, एक बार मुझे बताना, यस और नो, जहां पे उपापचयी अभिक्रिया हो रही होगी। और जब आप उपापचयी अभिक्रिया को देखोगे कि उपापचयी अभिक्रिया कहां होगी, तो आपको समझ में आएगा जहां पे माध्यम उपस्थित होगा। यस और नो। माध्यम को देखोगे कि माध्यम कहां है, तो माध्यम कोशिका में है। फिर आपको समझ में आया कि नहीं, उपापचयी अभिक्रियाओं के लिए तो एंजाइम भी चाहिए। क्या चाहिए? एंजाइम भी चाहिए। एंजाइम कहां से बनेगा? एंजाइम के लिए चाहिए होना, वहां पे क्या होना चाहिए? आनुवंशिक पदार्थ। अगर आनुवंशिक पदार्थ है तो एंजाइम बनेगा। यस और नो। इस तरीके से, जिसे आप ट्रांसलेशन एंड ट्रांसक्रिप्शन बोलते हो, अनुलेखन की विधि बोलते हो ना ट्रांसलेशन को, अनुलेखन और प्रतिलिपिकरण, प्रतिलिपिकरण, अनुलेखन, इन सब अभिक्रियाओं से एंजाइम बना कि नहीं बना। अगर एंजाइम बन गया तो, तो वहां पे मेटाबॉलिक रिएक्शन चलेंगी। यस और नो बच्चे? यस और नो। देखना, बोलोगे सर कुछ कोशिकाओं में तो आरएनए होता है, कुछ कोशिकाओं में तो आरएनए होता है, तो आपने ट्वेल्थ कर लिया है, ट्वेल्थ से आपने कर लिया है तो आपने एक चीज और सीखा है, वो भी दिखाता हूं, वो भी दिखाता हूं।
आपने सीखा है कि जो डीएनए है, डीएनए से बनता है आरएनए, आरएनए से बनता है प्रोटीन, और यही प्रोटीन परिवर्तित हो जाता है एंजाइम के अंदर। ये पढ़ा है ना बच्चे आपने ट्वेल्थ क्लास में, इसी को तो आप सेंट्रल डोगमा बोलते थे, यस और नो, जो वॉटसन एंड क्रिक ने बताया था। लेकिन मेरी एक बात बताना, आपने बोला सर कुछ कोशिकाओं के अंदर आरएनए पाया जाता है, कुछ कोशिकाओं के अंदर क्या पाया जाता है? आरएनए पाया जाता है। तो जरा देखना, आरएनए से भी डीएनए बन सकता है, आरएनए डीएनए में परिवर्तित होता है। एक बार आरएनए क्या हो गया? डीएनए में, और डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन बनना ही बनना है। फिर ये प्रोसेस चलने लगती है। नाम भी बता ही दिया जाए फटाफट, यस और नो, यस और नो। चलो नाम भी फटाफट देख लिया जाए। डीएनए से आरएनए बनने को आपने क्या बोला था बच्चे? डीएनए से आरएनए बन रहा है तो आपने क्या बोला? डीएनए से आरएनए को बनने को आप बोलते हो प्रतिलिपिकरण। पढ़ चुके हैं आप लोग ट्वेल्थ में सारी बातें। आरएनए से प्रोटीन के बनने को क्या बोलते हो आप? इसे बोलते हो अनुलेखन। यानी अगर किसी भी जगह पे कोशिका उपस्थित है, किसी भी जगह पे कोशिका उपस्थित है और उसके अंदर आनुवंशिक पदार्थ है, तो वहां पे ये दो अभिक्रियाएं चलेंगी, प्रतिलिपिकरण जिससे डीएनए से आरएनए में परिवर्तित होगा, आरएनए से अनुलेखन विधि द्वारा प्रोटीन बनेगा जो रूपांतरित होकर एंजाइम बना लेता है, और एंजाइम लाइफ के लिए जरूरी है। यस और नो? हाँ, कहीं कहीं पे आरएनए हमने लिखा है ना, आरएनए जेनेटिक मटेरियल हो सकता है, जहां पे आरएनए है वहां पे आरएनए से डीएनए बनता है, यानी प्रतिलिपिकरण ना होके यहां पे प्रत्यावर्ती प्रतिलिपिकरण होता है। यहां पे क्या होता है बच्चे? प्रत्यावर्ती प्रतिलिपिकरण। यहां पे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, नाम सुना होगा आप लोगों ने, इसे ही हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन भी बोल देते हैं। यहाँ पे क्या हो जाता है बच्चे? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से डीएनए बनता है और डीएनए से फिर से एंजाइम इसी विधि द्वारा बन जाएगा। लेकिन एंजाइम बनना चाहिए तभी अभिक्रिया होगी, और जहां पे ऐसा है वहां पे ही आप बोलेंगे कि जीवन पाया जाएगा। यानी आपसे अगर मैं पूछूं कि जीवन की उपस्थिति के लिए या एक कोशिका के निर्माण के लिए, जीवन की उपस्थिति या एक कोशिका के निर्माण के लिए आपको कौन-कौन सी चीजें जरूरी होती हैं, तो आप क्या बोलोगे, जरा देखना। जीवन के लिए जो मूलभूत आवश्यकताएं होंगी, जीवन के लिए जो मूलभूत आवश्यकताएं होंगी वो क्या-क्या होंगी बच्चों, जरा देखते हैं, जरा देखते हैं जो जीवन के लिए मूलभूत आवश्यकताएं हैं वो क्या-क्या हो सकती हैं, जरा देखो बच्चों और समझो। पहला, पहला क्या सीखा हमने कि वहां पे कोशिका द्रव्य होना चाहिए या वहां पे जीव द्रव्य होना चाहिए, यस और नो। कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य होना चाहिए, क्यों होना चाहिए ये भी सीखेंगे। दूसरा, वहां पे इस कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य, क्योंकि ये लिक्विड है ना, ये पानी है, द्रव्य लिखा है ना, तो पानी को हमेशा रोकने के लिए एक आवरण चाहिए होता है, इसलिए कोशिका द्रव्य और जीव द्रव्य पाए जाते हैं कहां पे, कोशिका के अंदर। तो कोशिका के अंदर इनके चारों तरफ के लिए एक आवरण उपस्थित होता है जिसे हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली। वहां पे क्या होनी चाहिए, कोशिका झिल्ली। कभी-कभी ये कोशिका भित्ति भी पाई जाती है, बहुत सी कोशिकाओं में सेल वॉल पाई जाती है भांति भांति की प्रकार की। तो कोशिका झिल्ली के साथ साथ कोशिका भित्ति भी हो सकती है। तो कोशिका द्रव्य चाहिए, कोशिका झिल्ली या कोशिका भित्ति चाहिए, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज वहां पे होना चाहिए आनुवंशिक पदार्थ। क्या होना चाहिए बेटा, वहां पे होना चाहिए आनुवंशिक पदार्थ। अगर कहीं पे ये तीनों चीज उपस्थित है, कहीं पे ये तीनों उपस्थित है, तो ऐसी जगह पे जहां पे इन तीनों की उपस्थिति है, जहां पे ये तीनों चीजें पाई जाएंगी, ऐसी जगह पे जीवन उपस्थित होगा ऐसी जगह पे क्या होगा बच्चे? जीवन उपस्थित होगा और उसे आप सजीव बोलेंगे। क्या बोलेंगे? जहां पे जीवन उपस्थित है उसे आप क्या बोलेंगे? सजीव बोलेंगे। यस और नो? जीवन उपस्थित होगा उसे आप क्या बोलेंगे? सजीव बोलेंगे। और मेरी बात सुन लीजिए, जहां पे ये होगा उस वहां पे जीवन उपस्थित होगा उसे सजीव बोलेंगे, और यह सजीव सक्षम होगा स्वतंत्र रूप से अपना जीवन यापन करने में। मतलब इसे अपने जीवन के लिए किसी दूसरे के ऊपर आश्रित होना नहीं पड़ेगा, किसी दूसरे के ऊपर निर्भर होना नहीं पड़ेगा। ये सजीव स्वतंत्र यापन में, ये सजीव स्वतंत्र जीवन यापन कर सकता है। ये सजीव क्या कर सकता है? स्वतंत्र जीवन यापन कर सकता है। अगर यह स्वतंत्र जीवन यापन नहीं कर पाता, इसका मतलब कि इसमें से कोई ना कोई इसके अंदर कम है, इसके अंदर कुछ ना कुछ इसके अंदर कमी है। वो भी दिखाता हूं। चलिए कुछ उदाहरण ले लेते हैं फटाफट और जरा देखते हैं बच्चों। मैं एक उदाहरण ले रहा हूं जिस उदाहरण से पूरे दो साल तक आपका पाला पड़ा है। मैं उदाहरण में ले रहा हूं वायरस। क्या लिया मैंने बेटा? वायरस, विषाणु। जब मैं विषाणु की बात करता हूं और विषाणु के स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करता हूं तो मुझे समझ में आता है कि विषाणु के अंदर क्या-क्या चीजें हैं। जरा देखेंगे। मैंने क्या बोला कि आपको कभी भी लिविंग और नॉन लिविंग बताना हो तो आप क्या देखोगे। मैंने आपको बता रखा है वैसे तो, जरा एक बार आना कि आप क्या-क्या चीजें देखोगे। आप क्या-क्या चीजें देखोगे? आप देखोगे कि वहां पे कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य है कि नहीं। क्यों? क्योंकि ये जो है ये माध्यम का काम करता है। यस और नो? तो आप क्या देखोगे? वहां पे माध्यम है कि नहीं। आप देखोगे कि उसका आवरण है कि नहीं, उसको कहीं ना कहीं से घेरा गया है कि नहीं, आवरण उपस्थित है कोशिका द्रव्य के चारों तरफ, तो अच्छी बात है। आप देखोगे तीसरा कि वहां पे आनुवंशिक पदार्थ में डीएनए है कि नहीं या आरएनए है कि नहीं। यस और नो? वहां पे डीएनए, डीआरएनए, डीएनए और आरएनए है कि नहीं, आनुवंशिक पदार्थ है कि नहीं, ये तीन चीजें देखनी है आपको। तो जरा देखना, मैंने एग्जाम्पल लिया है विषाणु का। किसका? विषाणु का। और जब मैं विषाणु की तरफ देखता हूं, विषाणु की कोशिका की तरफ देखता हूं, तो मुझे क्या समझ में आता है, जरा ये देखना। मैं बनाया ये एक बैक्टीरियोफेज, एक विषाणु है ये।
एक विषाणु की संरचना है जहां पे ये है इस विषाणु का आवरण और ये जो बीच में है ये है विषाणु के आनुवंशिक पदार्थ। जरा देखना और समझना सारी चीजों को बच्चों। ये है विषाणु का आनुवंशिक पदार्थ जो वायरसेस के अंदर बहुत से बार डीएनए भी होता है और बहुत से बार ये आरएनए भी हो सकता है। हाँ, वायरस के अंदर डीएनए और आरएनए दोनों पाए जाते हैं एज आनुवंशिक पदार्थ, कोई बात नहीं। मेरा मेनली ये देखना है कि क्या यहाँ पे आवरण उपस्थित है। आपका जवाब होगा हाँ सर है। देखना मैं टिक कर रहा हूं, मैं टिक कर रहा हूं, आवरण उपस्थित है। आप बोलोगे हाँ सर उपस्थित है, ये लो आवरण प्रेजेंट है। आनुवंशिक पदार्थ प्रेजेंट है, आप बोलोगे हाँ प्रेजेंट है। लेकिन मैं लिख रहा हूं, जरा बताना क्या यहां पे कोशिका द्रव्य या जीव द्रव्य उपस्थित है? आप बोलोगे ये नहीं है। और अभी अभी सीखा है आपने, ध्यान से देखो, अभी अभी सीखा है आपने कि अगर कहीं पे इन तीनों चीजों के अलावा कुछ भी कम हो गया तो जीवन उपस्थित होने के लिए तीन चीज चाहिए। यहां पे आनुवंशिक पदार्थ है, आवरण है, ये नहीं है, यानी वो कोशिकीय नहीं है, वो एक कोशिका नहीं है बच्चे। एक संपूर्ण कोशिका के लिए आपको ये तीन चीजें चाहिए होंगी, यानी वहां पे जीवन अनुपस्थित होगा। और जरा अब बताना कि अगर मैं वायरस के बारे में पूछूं तो आप लोगों को पता है ना कि वायरस जब ये तीनों चीजें नहीं है तो यहाँ पे वायरस कैसा होगा? ये निर्जीव होगा। यस और नो? ये वायरस कैसा होगा? निर्जीव। लेकिन इसी वायरस को अगर मैं अब देखना दूसरे सीन में, ये सेम वायरस को दूसरे सीन में देखेंगे, जब ये वायरस यहां पे था, इसके पास सिर्फ आवरण था, सिर्फ आनुवंशिक पदार्थ था, माध्यम नहीं था। लेकिन जैसे ही मैंने यहां बनाया, इस कोशिका के अंदर, जैसे बैक्टीरियोफेज बनाया, ये बैक्टीरिया की सेल है, इस कोशिका के अंदर कोशिका द्रव्य है। यस और नो? इस कोशिका के अंदर क्या है बच्चे? कोशिका द्रव्य है जो मैंने बनाया। तो जब इसके अंदर कोशिका द्रव्य उपस्थित है तो ये वायरस जिसको, जिसके अंदर पहले कोशिका द्रव्य नहीं था, ये कोशिका द्रव्य पाते ही क्या हो गया? अब इस कंडीशन में ये वायरस सजीव है और अब ये अपना जीवन पूर्णतया से अकेले काट सकता है। यानी अगर हम लाइफ की बात करें, जीवन की बात करें, सजीव और निर्जीव के लिए, तो हमें कोशिका होनी चाहिए। और कोशिका बोलने के लिए हमें तीन चीजें चाहिए कि वहां पे क्या-क्या चीजें हो, वहां पे जीव द्रव्य उपस्थित हो, वहां पे आवरण उपस्थित हो और वहां पे आनुवंशिक पदार्थ उपस्थित हो। यस और नो? जब आप ये समझ जाते हैं फिर आपको समझ में आएगा आपकी एनसीईआरटी की लिखी हुई ये बातें कि जैसे हम बात करते हैं कोशिका की, तो कोशिका क्या है? कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। पहली बात जो हमने देखा, जीवन की बात किया तो जीवन हमें एक कोशिकी के अंदर भी दिखाई देता है और जीवन हमें बहुकोशिकी के अंदर भी दिखाई देता है। यस और नो? जीवन एक कोशिकी में भी है, जीवन बहुकोशिकी में भी है। लेकिन जीवन कैसे निर्धारित किया आपने? आपने देखा कि क्या वो सक्षम है अपना स्वतंत्र अस्तित्व यापन में, यानी वो अकेले अपना जीवन काट सकता है क्या? अगर वो अपना स्वतंत्र जीवन यापन करने में सक्षम है, अपने जीवन के सभी कार्य करने में सक्षम है, तो आप बोलेंगे कि उसके पास कोशिका है। और वो सक्षम कब होगा? जब उसके पास खुद का जीव द्रव्य होगा, खुद का आवरण होगा और खुद का आनुवंशिक पदार्थ होगा। अगर ये बात समझ में आ गई तो मैं ये मानता हूं कि आज आपने पहली बार कोशिका को समझा है कि एक कोशिका, एक जीवित कोशिका क्या है। अगर आप ध्यान से सुने बच्चे तो आपके घर में जो टेबल है, चेयर है, जहां पे लकड़ी की टेबल मेज अगर आप देखते हैं तो उस मेज के अंदर भी वो पेड़ का कटा हुआ हिस्सा ही है, लेकिन उसके अंदर जो घर के बने दरवाजे खिड़कियां हैं उसमें जो लकड़ी है उसके अंदर जीव द्रव्य नहीं है। जब वो पेड़ था तो जो उसकी जड़ें थी, जो उसकी मूल थी, वो जल का अवशोषण करके उन कोशिकाओं को जल देती थी। जीव द्रव्य था इसलिए वो लिविंग थी, लेकिन अभी नॉन लिविंग है। तो कोशिका ये के आधार पे आप जब भी जीवन यानी जीवित और निर्जीव देखोगे, सजीव और निर्जीव देखोगे, तो आपको क्या देखना है, ये तीन चीजें। और ये अगर आप समझ में तो आप कोशिका को पहली बार समझे हैं, इसकी खोज कैसे हुई, क्या हुई, वो हम लोग डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में। आज के लिए इतना ही। God bless, take care, have fun.